गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय हिंद। मैं साहिल तिवारी स्वागत करता हूं आप सभी का डिफेंस के best online educational platform defence Adda247 पर। दोस्तों, जैसा आपको पता है कि रोज सुबह 10 बजे मैं आप सभी के साथ जुड़ता हूं, लेकिन आज का पर्व अलग है, आज का दिन अलग है, आज की तारीख अलग है। आज है 26 जनवरी और जो आपको एक फर्स्ट क्लास का बच्चा भी बता देगा कि 26 जनवरी क्या होती है, मतलब जिसको अपना शायद बर्थडे भी याद ना हो उसको भी पता होता है कि 26 जनवरी भी होती है। सो एक ऐसी तारीख जो बचपन से लेकर अब तक हम सुनते आए और उसके बारे में बहुत कुछ जाना, बहुत कुछ देखा, बहुत कुछ सुना, लेकिन कुछ ऐसा जो शायद अभी आपको नहीं पता, उसके बारे में आज चर्चा करने के लिए मैं आप सभी के साथ जुड़ा हूं। तो सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को जय हिंद और सभी को रिपब्लिक डे की बहुत बहुत, अ, शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाइयां मेरे दोस्त। और मुझे आशा भी थी कि आज थोड़ा सा कुछ, अ, गिने चुने लोग ही मेरे को देखने को मिलेंगे, क्योंकि, अ, ऐसी चीजों में बहुत कम लोग ही होते हैं जो पार्टिसिपेट कर पाते हैं, बहुत कम ही लोग होते हैं जो इन चीजों को जानना चाहते हैं, इन चीजों को जानने की इच्छा रखते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, ये चीज अच्छी है कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनको जानना है किसी ना किसी के बारे में जिसके बारे में वो नहीं जानते, अगर जानते हैं तो और बेहतर क्या हो सकता है। तो जो लोग आए हैं उनका बिल्कुल स्वागत है और एक बार सेशन को जो लोग शेयर करना चाहें वो कर सकते हैं। आज हम लोग बात करेंगे इस स्पेशल ओकेशन के पर सारे के सारे लोग मोहम्मद सदुल्ला जी के बारे में। अब काफी स-, पहले मेरे को एक बार बताओ, सच सच बताना कि कितने लोग ऐसे हैं जो इनको जानते हैं, जिन्होंने इनका नाम पहले भी सुन रखा है, जिन्होंने इनके बारे में पढ़ रखा है, इनके बारे में उनको डिटेल्स पता है। कितने लोग ऐसे हैं जो जानते हैं कि md saadulah जी कौन थे? सच बताइएगा जल्दी से भाई, एक बार बताओ, फिर मैं अपने सेशन की स्टार्टिंग करूंगा, सेशन की शुरुआत करूंगा, लेकिन मैं पहले ये जानना चाहूंगा। एनीवन? जय हिंद एवरीवन, जय हिंद, बिल्कुल स्वागत है दोस्त सभी का। चलिएगा शुरू करते हैं फिर अपने सेशन को। सबसे पहले मैं कुछ पंक्तियां आपके साथ शेयर करनी चाहूंगा। आज रिपब्लिक डे का अवसर है, आज गणतंत्र दिवस का अवसर है, तो कुछ पंक्तियां आपके साथ शेयर करूंगा कि कुछ भूले नहीं है हम, हर एक याद जिंदा है। कुछ भूले नहीं है हम, हर एक याद जिंदा है। इस देश की मिट्टी में अभी इनकलाब जिंदा है, और जिस भारत की आस में कई हो गए शहीद, हर दिल में अभी उस भारत का ख्वाब जिंदा है। तो सभी को रिपब्लिक डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं मेरे दोस्त। Happy Republic Day to all of you. आज का दिन, अ, रिपब्लिक डे का है और अगर हम बात करें, अ, रिपब्लिक डे की, जो मैंने अभी पंक्तियां आपके साथ शेयर की, इसका मतलब सिर्फ इतना है कि ऐसा नहीं कि आज कुछ भारत अलग है या फिर कुछ गड़बड़ चल रही है। सिंपल सा पॉइंट इतना है कि जब, अ, हमारे जो वीर, हमारे जो शहीद, जो शहीद हुए, उनका एक ही ख्वाब था कि हमारे भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, हमारे भारत को विश्व गुरु कहा जाता था, तो वो मुकाम वापस चाहिए, वो जगह वापस चाहिए। और इसके लिए हमें किसी से लड़ना नहीं है, कोई वॉर नहीं करनी, अपने काम से, अपने काम से हमें जवाब देना है और भारत को फिर से उस मुकाम तक पहुंचाना है, है ना। चलेगा, बिल्कुल। स्वागत है सभी का मेरे दोस्त, जितने भी लोग जुड़ चुके हैं, और शुरू करते हैं अपने सेशन को। चलिए, थोड़ा बहुत पढ़ा था तो बहुत अच्छी बात है, और आगे ऐसी चीजों को अपन कंटिन्यू करने वाले हैं। तो ये है आपके सामने सैयद मोहम्मद सदुल्ला जी। अब ये थे कौन, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा मैं आपके साथ डिटेल शेयर करूंगा, कुछ ब्रीफ करूंगा एंड थोड़ी थोड़ी सी डिटेल्स आपके साथ शेयर करता रहूंगा, ठीक है। चलिए, सबसे पहले मैं बताऊं आ, कि आ, ये आपके drafting committee के मेंबर थे। drafting committee जिसमें संविधान आपका बना था, संविधान लागू किया गया था, तो सबको पता होगा drafting committee के बारे में। लेकिन drafting committee में नाम आता है तो मेनली जैसे जो उसके एक तरह से आपके कह सकते हो जिन्होंने drafting committee को पूरी तरह से होल्ड किया, जिन्होंने drafting committee के एक तरह से अध्यक्ष पक्ष, अध्यक्ष जो आपके चेयरमैन रहे, वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। तो उनके बारे में पता है, लेकिन उनके साथ और लोग भी थे। भीमराव अंबेडकर जी चेयरमैन थे उसके, और उनके साथ छह लोग और थे उसमें, और उन छह लोगों में से एक थे सैयद मोहम्मद सदुल्ला जी। तो आज हम इनके बारे में जानेंगे, थोड़ा सा ब्रीफ करूंगा दोस्त, और थोड़ी सी चीजों को पढ़ जानेंगे कि क्या क्या है इनके बारे में। तो सबसे पहली चीज अगर हम बात करें, जय हिंद एवरीवन, सबसे पहला अगर मैं छोटे से पॉइंट पे बात करूं तो इनके बारे में एक बेसिक पॉइंट आपके साथ डिस्कस करता हूं। इनकी डेट ऑफ बर्थ, इनका जन्म जो हुआ था वो 21 मई अठारह सौ पिचासी यानी कि twenty one, twenty first मई eighteen eighty five में गुवाहाटी में हुआ था, ठीक है, असम के अंदर गुवाहाटी में हुआ था। एक मुस्लिम परिवार में इनका जन्म हुआ था 21 मई अठारह सौ पिचासी को। अब जन्म के बाद की कहानी पे आते हैं कि इन्होंने आ, क्या क्वालिफिकेशन की, उसके बाद कहाँ गए थे, वो सारी चीजें इनकी हम डिस्कस करेंगे, लाइफ के बारे में डिस्कस करेंगे और साथ में इनके पॉलिटिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, तो इन्हीं पर आज हम पूरा थोड़ा सा थोड़ी देर का सेशन होगा जिसमें हम डिस्कशन करने वाले हैं। हाँ बिल्कुल, देखो सभी को मेरी तरफ से हैप्पी रिपब्लिक डे दोस्त, सबका स्वागत है। उससे पहले मैं एक छोटा सा इंफॉर्मेशन आपको दे दूं कि एक कर्नल है संजीत सिरोही जी, जिनका आज इंटरव्यू आप सबके साथ दो बजे चलेगा। दो बजे दोपहर को defence adda पे एक इंटरव्यू होने वाला है कर्नल संजीत सिरोही जी का, और जिसमें वो आपको बताएंगे कि कैसे वो कर्नल तक पहुंचे थे जो फेल हुए थे तीन बार एनडीए के अंदर। I failed three time in NDA and उसके बाद होप नहीं छोड़ी, उसके बाद वो कोशिश नहीं छोड़ी और कहां से कहां पहुंचे। तो उनकी पूरी जर्नी इंडियन आर्मी में क्या क्या होता है, कैसे उसको बेहतर कर सकते हैं, वो सारी जर्नी आपके साथ डिस्कशन चलेगा दोपहर दो बजे। आ, लौटते हैं अब इनकी लाइफ और पॉलिटिक्स पे, md Saadulah जी की। और इनकी लाइफ और पॉलिटिक्स पे अगर हम लौटें, सबसे पहले इनकी थोड़ी सी चीजों को मैं डिस्कस करूं तो जो सैयद मोहम्मद सदुल्ला जी थे, इन्होंने एम ए बी एल किया था आपका 24 साल की उम्र में, और गुवाहाटी में ही है जहां पे इनका जन्म हुआ था, वहां ये क्या बन गए, वकील बन गए, एडवोकेट बन गए, ठीक है। आ, उसके बाद क्या हुआ, और 1910 में लखटिया से इन्होंने क्या किया, अभ्यास स्थापित किया, जो कहते हैं ना एडवोकेट वाला जो अपना वो होता है, वो इन्होंने स्टार्ट कर दिया। उसी वर्ष, उसी साल, मतलब नाइनटीन, उन्नीस सौ दस में, उन्नीस सौ दस में ही उन्होंने कचारी हाट के सैयद मोहम्मद सालेह की सबसे बड़ी बेटी से शादी की, ठीक है। और 1910 यानी कि 1910 के अंदर ही इनकी क्या हुई, शादी हुई थी। 1910 में ही ये वकील बने थे और उसी वर्ष इनकी क्या हो गई थी, शादी हो गई थी। तो जिस वर्ष ये वकील बने उसी वर्ष इन्होंने क्या, इनकी क्या हो गई, शादी हो गई। अब शादी के बाद जब ये भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत क्या हुआ, एक विस्तृत विधान परिषद के साथ असम का एक राज्यपाल प्रांत बनाया गया, ठीक है। तो उसमें क्या हुआ, 1920 में चुनाव हुए, तो सादुल्ला ने कलकत्ता उच्च, उस टाइम पे क्या किया, सादुल्ला जी ने उन चुनाव पे ध्यान नहीं दिया, पॉलिटिक्स पे बिल्कुल भी फोकस नहीं किया, और क्या किया, 1920 में, 1920 में कलकत्ता की हाई कोर्ट में जाकर, ठीक है, कलकत्ता उच्च न्यायालय में अभ्यास पर ध्यान केंद्रित कर लिया, ठीक है। राजनीति से हटके कहाँ चले गए वो अपने, वो अपने जो उनका एडवोकेट का जो कैरियर था, वकील का जो कैरियर था, वो सीधे कहाँ चले गए थे, वो कलकत्ता हाई कोर्ट में चले गए थे अपनी प्रैक्टिस के लिए, और वो वहां जाकर शिफ्ट हो गए। उसके बाद हुआ क्या कि जब 1920 में अपने तीसरे दशक के मध्य में उन्होंने क्या किया, खुद को कलकत्ता उच्च न्यायालय में एक वकील के रूप में ना, जब वहां पर उन्होंने प्रैक्टिस की हाई कोर्ट के अंदर कलकत्ता की, और वहीं उन्होंने क्या किया, अपने आप को एक एडवोकेट के रूप में क्या करवा लिया, अपने आप को इनरोल करवा लिया, ठीक है। उसके बाद क्या किया उन्होंने, वहां पे एक घर एक रेंट पे लिया, क्योंकि ये तो गुवाहाटी से थे, तो इन्होंने वहां पे एक घर एक रेंट पे लिया। और जो घर था किसके बगल में लिया था, किसके आसपास में लिया था, जो आपके ए के फजल हक थे, नवाब अतौर रहमान और बैरिस्टर खुदा बख्श और नवाबजादा ए एफ एम अब्दुल अली, इन लोगों के घर के पास इन्होंने क्या किया, अपना एक घर रेंट पे लिया, एक घर एक किराए पर लिया, और अपनी वहां से अपनी कैरियर जो था वो एडवोकेट के कैरियर को, वकील के कैरियर को इन्होंने आगे करना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद क्या होता है कि 1920 में ही इनके साथ क्या हुआ कि 1920 में अपने तीसरे दशक के मध्य सादुल्ला जी ने ये अपने आप को वहां तो मतलब घर वहां से तो स्टार्ट कर दिया अपनी लाइफ को, लेकिन 1924 में क्या हुआ कि असम के अंदर ना राज्यपाल सर जॉन हेनरी ने एक पत्र इनको भेजा और उन्हें मंत्री के रूप में अपने कार्यकारी परिषद की एक सीट पेशकश की गई। अब वहां के नाइनटीन ट्वेंटी, उन्नीस सौ चौबीस में कौन थे वहां के गवर्नर, जॉन हेनरी केर। तो जॉन हेनरी केर ने क्या किया कि इनको एक अपनी तरफ से लेटर भेजा और इनको बोला कि यार आप आके हमारे यहाँ पे मंत्री पद की एक सीट को ले ले, हम आपको एक सीट की पेशकश कर रहे हैं, एक सीट आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो 1924 में ये काम मार्च को शिलोंग में नव नवनिर्वाचित विधान परिषद के बैठक होने वाली थी, इसलिए कलकत्ता उच्च न्यायालय की बार और असम में मंत्री पद दोनों तरफ था। असम में इनको मंत्री पद मिल रहा था और कलकत्ता उच्च न्यायालय की बार का इलेक्शन था, तो उसके बीच में निर्णय लेना बहुत कम था, मतलब टाइम जो था वो बहुत कम था। आपको डिसाइड करना था कि आप उसके लिए जा रहे हो, असम के लिए जा रहे हो, कि आप किसके लिए जाओगे। आप वार काउंसलिंग में मतलब वार में जाओगे, वहां पे आपका कलकत्ता उच्च न्यायालय की वार के लिए जाने जा रहे हो। तो उस बीच में इन्होंने क्या डिसाइड किया, इन्होंने असम वाली अपनी जो कैरियर था उसको इन्होंने डिसाइड कर लिया, ठीक है। तो सादुल्ला जी ने क्या किया, मंत्री के रूप में शपथ ले ली, वहां मिनिस्टर बन के क्या किया इन्होंने अपनी शपथ ग्रहण की और अपने परिवार के लिए रुकवुड़ा रुकवुड नाम का नाम का एक घर किराए पे लिया और अपने परिवार के लिए। तो 1924 उनके लिए एक बुरा वर्ष भी था। अब इस वर्ष ये मंत्री पद की शपथ तो ले ली, मिनिस्टर तो बन गए थे, लेकिन 1924 ही इनकी लाइफ का क्या था, एक बहुत बुरा वक्त भी था, क्योंकि 1924 में 9 दिसंबर को सुबह आ, इनकी जो वाइफ थी उनकी क्या हो गई, डेथ हो गई। 9 दिसंबर की सुबह 1924 में ही इनकी वाइफ की डेथ हो गई। अब आप सोचो 1910 में इनकी शादी हुई थी, 1924 में इनकी क्या हो गई, वाइफ की डेथ हो गई, मतलब 14 साल के अंदर क्या हो गई थी, वाइफ की डेथ हो गई थी। तो वह व्यक्ति क्या हुआ, वो अंदर से पूरी तरह से उस सदमे से ना टूट से गए थे और उन्होंने फिर वहां फैसला किया था कि वो शादी नहीं करेंगे दूसरी, और उन्होंने दूसरी शादी ना करने का फैसला किया था और वो उस सदमे से पूरी तरह से टूट गए थे। टूटने के बाद जब आगे 1924 के बाद 1926 में क्या था, तीसरी सुधार परिषद के चुनाव हो रहे, ठीक है। तो सदुल्ला जी ने अपने क्षेत्र से वो चुनाव को लड़े और बहुत सा मतलब एक भारी बहुमत के साथ क्या किया गया, उनको दोबारा से मंत्री बनाया गया। और 1928 में उन्हें नाइटहुड का जो आ, कन, आ, सम्मान था वो कंफर्म मतलब प्रदान किया गया। अब ऐसा उनका चल रहा था 1928 तक का सफर। फिर शिलोंग में क्या हुआ, 11 वर्षों के बाद और असम की राजनीति से मोहभंग होने के बाद उन्हें लगा कि उनके लिए कदम उठाने का समय, मतलब कुछ अलग करने का टाइम। तो उन्होंने उस चीज को कैसे लिया, अफसर हाथ में था क्योंकि बंगाल के जो गवर्नर थे जॉन सर जॉन एंडरसन ने व्यक्तिगत रूप से उन्हें उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद की पेशकश की। उन्होंने कहा कि आपको ना हम कोलकाता वहीं अपने जो उच्च न्यायालय है उसके अंदर क्या करेंगे, आपको हम न्यायाधीश बनाएंगे। तो 1935 में जो मोहम्मद सदुल्ला जी थे ये फिर से कलकत्ता आए, वही अपने जहां इन्होंने पहले वकील के रूप में काम किया था, कि इस बार मेरे को अब मतलब उनको जो मिल रहा था वो न्यायाधीश का पद मिल रहा था, मतलब जुडिशरी में मिल रही थी। तो ऑब्वियस सी चीज थी कि उन्होंने फिर ठीक है कि उन्होंने सोचा कि अब मैं लोगों के लिए कुछ काम करता हूँ तो यहां से नहीं तो इस तरह से कर लेता हूँ। तो वो उस जगह के लिए गए, लेकिन जब वहां पहुंचे तो हुआ क्या कि जो मुख्य न्यायाधीश थे वहां के, सर हेरोल्ड डार्विशियर, तो उन्होंने ना उनको मना कर दिया कि आप नहीं, आप नहीं बन सकते। उसके लिए उन्होंने बोला कि यार नहीं, आप नहीं बन सकते, लगातार दस साल के निरंतर अभ्यास के अपेक्षित अनुभव के अभाव में। मतलब आपके पास ना दस ईयर का, वो कहते हैं ना आज के टाइम में जैसे चलता है कि दो साल का experience, two years experience, five years experience है, टेन ईयर्स एक्सपीरियंस किसी जॉब के लिए। सो वैसे ही वहां था, बोले यार आपके पास ना टेन ईयर्स का एक्सपीरियंस नहीं है, आपके पास ना दस साल का एक्सपीरियंस नहीं है, तो आपको हम अभी वो नहीं बना सकते, मुख्य न्यायाधीश नहीं बना सकते। अब किसी पर्सन को बुलाया गया हो कि आपको न्यायाधीश बनाना है और आप वहां पहुंचो और आपसे ये कहा जाए कि नहीं आपके पास अनुभव की कमी है तो आपको हम नहीं बना सकते, तो एक तो चीज सीधी सी बात है कि पर्सन जो होगा, जो भी व्यक्ति होगा, वो निराश तो होगा ही होगा। सीधी सी तरीका है कि भाई जो भी पर्सन होगा वो क्या होगा, वो यार ऑब्वियस ही चीज है कि वो निराश हो जाएगा उस चीज में, ठीक है। तो उन्होंने उनको अब सामने वाला अब कोई व्यक्ति बुलाया, फिर उसके बाद में ये चीज बोली, तो उसके बाद में क्या होता है कि व्यक्ति ने फिर इनको, उन्होंने उनको कि अब ये उनको भी लगा कि यार यहाँ पे प, प, जो होंगे वो निराशा में जाएंगे, तो उनके लिए उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि आपको ना कि अभी हम एक सरकारी वकील बना देते हैं, आपको ना यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, गवर्नमेंट का वकील बना देते हैं, गवर्नमेंट एडवोकेट बना देते हैं, और इस चीज का हम आपको आश्वासन देते हैं, इस चीज का हम आपको आश्वासन देते हैं कि बहुत जल्दी, बहुत जल्द हम आपको क्या करेंगे, आपके पद को बढ़ा देंगे, मतलब एज ए प्रमोशन कर देंगे। बहुत का एक टाइम पीरियड डिसाइड कर लेते हैं कि इस टाइम पीरियड के अंदर अंदर आपको क्या कर दिया जाएगा, आपकी पद की, आपको प्रमोशन कर दिया जाएगा, पदोन्नति का। तो उन्होंने कहा ठीक है। तो उस चीज पर जाकर Saadulah जी ने फिर उस चीज को, भाई अब आ तो गए ही थे, तो उस चीज पे बोले ठीक है, फिर उन्होंने उस चीज को ज्वाइन किया। अब, अब होता क्या है कि 1935 में ये था, तो फरवरी 1937 में भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत एक आम चुनाव हो रहा था, ठीक है। तो Saadulah अब चुनाव हुआ तो Saadulah जी फिर से आसाम लौटे और विधानसभा के लिए चुनाव लड़े, वहां की विधानसभा के लिए चुनाव लड़ गए। राज्यपाल ने उन्हें मंत्रालय बनाने के लिए आमंत्रित किया क्योंकि बहुमत उनके पास था। जब वो चुनाव लड़े तो बहुमत उनको हासिल हुआ, तो उनको आमंत्रित किया गया कि भाई आप राज्यपाल जी के द्वारा कि भाई आइए आप अपनी सरकार यहां पर बनाइए। अब उनका अमूल्य सौभाग्य था कि वे असम के प्रधानमंत्री थे। उस टाइम पे क्या होता था वहां पे, उस टाइम जो आपके 1947 से पहले जो स्टेट वाइज होती थी तो वहां भी प्रधानमंत्री डिसाइड किया जाता था। तो वो वहां के क्या बने, वो वहां के प्रधान सेवक की तरह प्रधानमंत्री बन गए असम के, ठीक है। तो एक गहरे धार्मिक व्यक्ति के रूप में 9 वर्षों तक तो उन्होंने कई सारी सी रुकावटें भी आई, कई सारी सी चीजें आई, लेकिन वो अपनी ईमानदारी के साथ, अपने सामाजिक पंथ के साथ, मतलब एक निरंतरता के साथ राजनीति में लगे रहे। 9 साल तक उन्होंने वो राजनीति का सफर तय किया। 9 साल तक वो उसी तरीके से अपनी राजनीति में लगे रहे।
और 9 साल तक राजनीति 1946 तक, 1937 से लेकर 1946 तक, इसके बीच में कई बार चुनाव भी हुए। जैसे एक बार 1 अप्रैल 1937 से लेकर 10 अप्रैल 10 सितंबर 1938 तक, और फिर 17 नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 25 दिसंबर 1941 तक, और फिर 24 अगस्त 1942 से लेकर ग्यारह फरवरी 1946 तक गठबंधन मंत्रालय का नेतृत्व किया। ठीक है, गठबंधन समझते ही होगे, ठीक है, जहां पे एक नेता स्वीकार किया जाता है उसकी तरह उन्होंने उस चीज का समर्थन किया। अब असम की राजनीति में वो सारे जो वर्ष थे वो ऐसा नहीं था कि बस वो नॉर्मल जो चल रहा था वैसा ही चल रहा था, ऐसा कुछ नहीं हुआ। उस असम की राजनीति के अंदर, उस असम की राजनीति में उस टाइम एकदम उन्होंने काफी चीजों को बदला, काफी चीजों को अलग करके दिखाया और मजबूत संविधान के साथ उन्होंने अनुकरणीय प्रदर्शन किया और कठिन कार्यों को निष्ठा और उत्साह और उदारता के साथ साहसपूर्ण तरीके से करते रहे। क्योंकि आपको भी पता है कि कोई पर्सन अभी क्या होता है आज के टाइम में, जब भी कोई पर्सन पहले पॉलिटिक्स में उतरता है तो वो पहले उसकी बहुत नॉलेज लेता है पॉलिटिक्स की, राजनीति की बहुत ज्यादा। आजकल तो इतने कोर्सेज भी आ गए है ना, तो वो उनसे पहले पढ़ाई करता है, उन उन सारी चीजों की तरफ जाता है, फिर उसके बाद भी कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ में पहले रहते हैं, फिर उसके बाद में उनको फिर वो पूरी नॉलेज लेते लेते तब जाके कहीं वो उस पर उतरते हैं। लेकिन उन्होंने स्टार्टिंग में जब उन चीजों को मैनेज किया तो बहुत बेहतर तरीके से उन चीजों को उन्होंने चलाया और 9 साल का अपना राजनीतिक जो सफर था उसको तय किया। और उसके बाद उन्होंने हर सार्वजनिक कर्तव्य में असम के लोगों के हित को सबसे आगे रखा। उनके लिए कुछ ऐसा नहीं था कि यार नहीं मैं मैं यहाँ का प्रधान सेवक हूं तो मैं अपने लिए क्या कर सकता हूं, वैसे क्या कर सकता हूं। उनका सिर्फ यही था कि मेरा असम के लिए क्या कर सकता हूं, मैं अपने असम के लोगों के लिए क्या कर सकता हूं। उस हित के साथ वो आगे बढ़ते रहे और 1 जनवरी 1946 को उन्होंने उन्हें knight commander of the year the Indian empire, ठीक है, इस सम्मान से सम्मानित किया गया, केसीआई, ठीक है, knight commander of the year of the Indian empire का अवार्ड जो था वो उनको दिया गया। कब दिया गया था ये अवार्ड? 1 जनवरी 1946, फर्स्ट ऑफ जनवरी 1946 को उनको केसीआईई का अवार्ड दिया गया था। सो ये भी क्वेश्चंस आपको कहीं ना कहीं देखने को मिल सकते हैं, ये भी क्वेश्चंस आपको कहीं ना कहीं पढ़ने को मिल सकते हैं दोस्तों, ठीक है, एग्जाम्स के अंदर भी कि कब उनको दिया गया था। एंड उसके बाद क्या हुआ, असम विधानसभा ने 1947 में सदुल्ला को मतलब भारत की संविधान सभा के लिए चुना। अब भारत की जो संविधान सभा बनाई गई, जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाई गई, उसके लिए 1947 में उनको चुना गया drafting committee के लिए, ठीक है, drafting committee के लिए। और drafting committee में मैंने जैसा आपको बताया कि भीमराव अंबेडकर जी उसके क्या थे, चेयरमैन थे, और उनके साथ 6 लोग और थे, ठीक है, तो उसी में सादुल्ला जी भी एक आपके थे। तो इस प्रकार से उन्होंने भारत के गणराज्य के जो संविधान को तैयार करने में मदद की थी, जो आज हम कहते हैं कि गणतंत्र दिवस है, जो संविधान हमारा लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, यह संविधान लागू करने में सादुल्ला जी का भी बहुत बड़ा योगदान था।
ठीक है, क्योंकि आप सबको पता है कि एक, एक अगर कोई, जैसे अगर हम मानते हैं, जैसे अगर मैं एक एग्जांपल लूं जिसको आज की जनरेशन से मैं रिलेट कर पाऊं, तो आप समझते होंगे कि 2011 का वर्ल्ड कप जो इंडिया जीती, तो उसमें महेंद्र सिंह धोनी बिल्कुल भारत के कप्तान थे, लेकिन आप बाकी सबके योगदान को भूल नहीं सकते। तो बस वही कि और लोग कौन थे इनके बारे में कोई ब-, किसी को ज्यादा पता नहीं होता, तो इन लोगों को भूलते से चले जा रहे हैं, आने वाली जनरेशन बिल्कुल भूल जाएंगी। तो उनको बताने का काम भी आप लोगों का है, उसके लिए आप लोगों को भी पता होना चाहिए उनके बारे में, ठीक है। और जो आपकी drafting committee थी ना, he was the only member from the Northeast India to be elected to, to the drafting committee. मतलब आपके पूर्व भारत से जो चुने गए इकलौते सदस्य, पूरे भारत के अंदर जो पूर्व भारत से चुने गए इकलौते सदस्य थे, वो थे मोहम्मद सैयद सदुल्ला जी। समझ रहे हो ना, नॉर्थ इंडिया के, नॉर्थ ईस्ट इंडिया से एक, अ, जो एक पर्सन को चुना गया था उसमें थे सदुल्ला जी। तो कोई अगर पर्सन इतना कुछ किया था तो आज का दिन जिसको याद कर रहे हैं हम लोग, तो इसके बारे में पूरा जाना करो, उस चीज के बारे में क-, सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। और ये आपको दिखाई दे रहे होंगे ड्राफ्टिंग कमिटीज में लोगों को, है ना। और इसके अंदर आपको Saadulah जी बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं, ये जो आपको भीमराव अंबेडकर जी के पास बैठे हुए दिख रहे हैं, ये आपके Saadulah जी, ठीक है। अगर मैं बात करूं इनके और थोड़ा सा, तो क्या हुआ था 1951 में, अ, ये बहुत ज्यादा बीमार हुए। 1951 में ये बहुत ज्यादा बीमार हुए, अ, काफी ज्यादा बीमारी जब इनको हुई तो, अ, मृत्यु की संभावना लग रही थी, मतलब ये लग रहा था कि अब इनकी डेथ हो जाएगी। लेकिन उनको ना इस बात से परेशानी नहीं थी कि मेरी डेथ हो जाएगी, उनको जिस बात से डर लग रहा था, अ, वो सिर्फ इतना था कि यार मैं ना शारीरिक और अ, जो उनकी मानसिक अक्षमता थी वो, मतलब मेरा शरीर काम नहीं कर रहा है, मैं मेंटली उतना तेज नहीं कर, मेरा दिमाग जो है वो कहीं ना कहीं वैसे काम नहीं कर पा रहा है, या मैं उतना अच्छे से मतलब मेरा माइंड वर्क नहीं कर पा रहा है और मेरा, मेरा शरीर जो है वो वर्क नहीं कर पा रहा है। उनको ये नहीं लग रहा था कि उनको लगभग जो एक अलार्म सा होता है ना डेथ का, वो बच गया था, लेकिन उनको उस चीज से भय नहीं था कि मेरी मृत्यु हो जाएगी, लेकिन मैं अभी काम क्यों नहीं कर पा रहा हूं, जब तक मृत्यु नहीं होती तब तक मेरा शरीर क्यों नहीं काम कर रहा, तब तक तो काम करे। तो उसके बाद क्या हुआ, वो धीरे-धीरे ठीक हो गए। और इसके बाद उन्होंने क्या किया अपना, अ, उसके बाद जब वो ठीक हो गए तो उन्होंने, अ, पूरा अपना, अ, mournfully accepted life in retirement, retirement लिया और अपने जितने भी आपकी, अ, जो सुविधाएं थी उनको स्वीकार किया जो भी मिली। और उसके बाद भी उन्होंने अपनी जर्नी को नहीं रोका, उन्होंने ना ग्राउंड लेवल पे लोगों के लिए बहुत काम करने स्टार्ट कर दिए। उन्होंने जमीनी स्तर पर लोगों के लिए बहुत काम किए अपने, अ, सारे लोगों के लिए। और फिर क्या हुआ कि शिलोंग में सर्दी के आने पर उनका स्वास्थ्य बिगड़ गया और ठंड के मौसम की कठोरता से बचने के लिए वे मैदानी इलाकों में चले गए।
ठीक है, शिलोंग में क्या हुआ कि बहुत ज्यादा ठंड होती तो फिर उससे उनका क्या हुआ, हेल्थ थोड़ी सी खराब हुई, स्वास्थ्य बिगड़ा और मौसम बहुत ज्यादा ठंडा था जैसा आजकल भी चल रहा है। तो उसके बाद वो उनको उस मौसम से बचने के लिए मैदानी इलाकों में चले गए और 8 जनवरी 1955 को उनके जन्म स्थान गुवाहाटी में उनका निधन हो गया। 8 जनवरी 1955 को ही उनका क्या हो गया था, निधन हो गया था। तो मतलब जो उनकी एक जर्नी थी पूरी की पूरी, वो अपने आप में एक इंस्पिरेशन थी मेरे दोस्त, कि किसी व्यक्ति ने पहले एडवोकेट बना, उसी साल उनकी शादी हुई, शादी के 14 साल के बाद वाइफ की डेथ हो जाती है बच्चे को जन्म देते समय, और उसके बाद फिर उससे उठना, फिर काफी सारे से उतार चढ़ाव जिंदगी में चले कि कभी उनको बोला गया कि आपको यहाँ पर लाकर जज बनाया जाएगा, न्यायाधीश बनाया जाएगा, फिर नहीं बनाया गया, सरकारी वकील बना दिया गया। तो बहुत से उतार चढ़ाव चले, लेकिन एक जज्बा, एक जुनून था कि करना है जिंदगी में, अपने देश के लिए कुछ करना है, अपने लोगों के लिए कुछ करना है, अपने राज्य के लिए कुछ करना है। और वही एक जो चीजें थी वो अपने आप में इंसान को इतना महान बना देती हैं कि फिर किसी और चीज की उसको आवश्यकता नहीं पड़ती। तो आप सभी लोगों का को मुझे लगता है ये चीज थोड़ा सा कुछ इंटरेस्टिंग लगी होगी और उनके बारे में जानना अच्छा लगा होगा कि जिसके बारे में हम नहीं जानते थे। एक बहुत महत्वपूर्ण ऐसे महापुरुष हमारे देश के रहे जिनके बारे में कहीं ना कहीं हम वो इतिहास के पन्नों में चल दबते जा रहे हैं। उन लोगों को उठाने का छोटा सा प्रयास आज defence adda ने किया है कि आपको उस दिन से सारे लोगों को जोड़ पाए, और वही बस हमारा एक प्रयास था मेरे दोस्त। और मैंने कल ही कहा था कि मुझे भरोसा था कि सारे लोग तो नहीं आएंगे क्योंकि सबको उस चीज में जाने में इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन मैं यही कहूंगा दोस्त कि वो थोड़ा सा रखा करो, क्योंकि ये जो चीजें हैं ये अगर आपको पता होंगी, आप एक आपको खाली उनका नाम पता चल गया, वो कहां से थे इतना भी याद रहा, तो कल को आप किसी को बता सकते हो कि यार drafting committee में ये भी थे, drafting committee में ये भी थे। तो उससे क्या रहेगी, वो बातें जिंदा रहनी चाहिए इतिहास में, मतलब वो दबनी नहीं चाहिए कभी भी चीजें, वो हमेशा के लिए जिंदा रहनी चाहिए। आने वाली जनरेशंस को हम वो चीजें दे पाए। जब भी 26 जनवरी आए तो आप बता पाओ कि 26 जनवरी आपके पूरे परिवार में, मान लो कि सारे लोग नहीं ऐसे होंगे जो कि किताबें पढ़ते हैं, सारे लोग ऐसे नहीं हैं जो वीडियोस देखते हैं, कहीं देखते हैं, आप पढ़ रहे हो ना, आप तो उनको बता सकते हो कि 26 जनवरी इसलिए होता है, आपको पता, आप कभी तो शेयर कर सकते हो अपने अपने छोटे भाई से, अपनी छोटी बहन से कि तुमको पता है 26 जनवरी क्यों मनाया जाता है। तो वो जवाब आपके पास हो, या वही आपसे पूछ ले कि 26 जनवरी, तो आप सिर्फ एक लाइन दे के ना छोड़ दो, आप उनको डिटेल दे पाओ ताकि उनको पता चले कि क्या था और वो आने वाले लोगों को बता पाए, वो आने वाले लोगों को दे पाए, है ना। और मुझे उम्मीद है कई सारे से लोगों ने पहली बार इनको सुना होगा, कई सारे से लोगों को पहली बार इनके जीवन के बारे में पता चला होगा, लेकिन ये अच्छी चीज लगी कि उन्होंने जानने की इच्छा रखी, उन्होंने जानने की वो ख्वाहिश रखी।
Happy Republic Day to all. देखिए बिल्कुल देखो, अ, कीर्ति मैम भी हमारे बीच में आ गई हैं और मैम ने तो आपको सुबह इतनी अच्छी नॉलेज दी थी। और मैं आपको सच बताऊं तो ये पूरा का पूरा जो एक आइडिया था कि कुछ ऐसा करते हैं सर जिसको मतलब सारे बच्चे जान पाए, वो पूरा आइडिया कीर्ति मैम का था। कीर्ति मैम ने ये पूरा का पूरा आइडिया रखा था और कीर्ति मैम का ही ये तरीका था कि इस तरह से हम लोग करेंगे और सारी चीजें लेकर आएंगे। और उन्होंने ही सजेस्ट किया था सबको कि ऐसे ऐसे करते हैं, और मुझे भी उन्होंने ही सजेस्ट किया था कि सर आप इस तरह से लेके जाइए ये सारी चीजें, क्योंकि मेरा भी, मैं, आपको पता है मैं रीजनिंग में ही लगा रहता हूँ पूरे दिन, तो मेरा भी उतना ज्यादा उस पर फोकस नहीं रहता। लेकिन जब मैंने भी सुना ना उनके इस चीज को, तो सच बता रहा हूं तो मेरे को भी लगा यार वाकई में इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। जब उन्होंने मुझे, हम सबके साथ इस आइडिया को शेयर किया, इन चीजों को बताया कीर्ति मैम ने कि सर आपको पता है कि drafting committee के अंदर हम लोग जो बात करते हैं वो एक दो लोगों के आसपास करके छोड़ देते हैं, कभी हमने उस पर डिटेल में बात नहीं की, उसमें उनके अलावा छह लोग और थे, उन छह लोगों के बारे में आधे लोगों को नाम नहीं पता। उन्होंने जब नाम बताया तो लिटरली बता रहा हूं मेरे को नहीं पता थे एक दो नाम, मैंने भी फिर उनके बारे में बाद में पढ़ा। तो ये फिर मैंने कहा कि मैम डेफिनेटली कोई देखे ना देखे बट हम इसको करेंगे, क्योंकि हम आ, आज के दिन मतलब ऐसी कोई भी चीजों को आ, नहीं छोड़ने वाले। तो बिल्कुल आ, है ना। अब वही चीजें हैं दोस्त, बस मैं यही कहूंगा कोई भी पॉइंट हुआ करे जो आपकी संस्कृति से, आपके देश से, आपके वतन से रिलेटेड है, कोई भी ऐसा पर्सन था छोटा सा भी उन्होंने कोई योगदान दिया है तो उसको आपको तो भूलना ही नहीं है, लेकिन आपको ये कोशिश करनी है कि उसको आने वाला कोई ना भूल पाए, क्योंकि इतनी इतनी छेड़छाड़ हमारे इतिहासों के साथ हो चुकी ना पहले, पता नहीं कितने लोगों को दबा दिया गया, उस दफन कर दिया गया उस इतिहास के पन्नों में, जो हम ढूंढ ही नहीं पाते। हम आप उनकी तो बात करते हैं जिनके बारे में हमने सुना, जिनके बारे में हमने पढ़ा। हमारे भारत पे इतने इतने आक्रमण हुए ना, हमारे भारत को मिटाने की इतनी कोशिशें की गई हैं ना कि कई पन्ने दब गए, लेकिन हर बार कोई ना कोई ऐसे वीर खड़े हुए जिन्होंने भारत की आन बान शान को कभी मिटने नहीं दिया, जिन्होंने भारत के नाम को कभी छोटा सा भी धूमिल नहीं होने दिया, है ना। तो आप लोग बताइए, कुछ शेयर करना चाहें, आज रिपब्लिक डे है, फंक्शन होता है ना, याद होगा ना स्कूल में फंक्शन होता था तो कोई आके गाना सुना देता था कुछ, कोई आके कुछ और सुनाता था, तो बताओ भैया कुछ और मेरे दोस्त आपके मन में हो तो, ठीक है। तो सबसे पहले तो एक जय हिंद, एक सैल्यूट Saadulah जी को डिफेंस परिवार की तरफ से, और आप सब भी डिफेंस परिवार का हिस्सा हैं तो आप सबकी तरफ से भी।
एक शायरी गुरुदेव, अ, शायरी मैम मैंने आके आज शुरुआत में सुना दी थी, जो मुझे लगा था कि हम लोग कर सकते हैं इस पे, अ, आपके, अ, आज के दिन के लिए जो मैंने एक छोटी सी लाइंस लिखी थी वो मैंने सुना दी थी स्टार्टिंग में। मैं उनको दोबारा से एक बार रिपीट कर देता हूं कि कुछ भूले नहीं है हम, हर एक याद जिंदा है। कुछ भूले नहीं है हम, हर एक याद जिंदा है। इस देश की मिट्टी में अभी इनकलाब जिंदा है। और जिस भारत की आस में कई हो गए शहीद, हर दिल में अभी उस भारत की आस जिंदा है। तो बिल्कुल दोस्त, अ, कुछ करना है तो बिल्कुल करना है अपने देश के लिए, और जो लोग कर गए हैं उनको कभी भूलना नहीं है ना। अ, बिल्कुल चलेगा भाई। तो होप सो कि आपको ये चीजें पसंद आई होंगी। अगर पसंद आई हैं तो आप इस सेशन को और लोगों के साथ शेयर कर सकते हो, उनको बता सकते हो कि इनके बारे में भी जानो, इनके बारे में भी सीखो। और जितना बेहतर तरीके से मैं बता सकता था, ऐसा नहीं कर सकता था कि मैं उनकी पूरी की पूरी लाइफ को आपके सामने लाके एक घंटे के सेशन या आधे घंटे के सेशन में रख पाता, लेकिन मैं उनकी कुछ पंक्तियां, अ, आपके साथ शेयर किया हूं। अ, उनकी जो मेन मेन पॉइंट्स थे वो आप सबके साथ, अगर आप लोग ऐसे सेशंस को पसंद करोगे तो ये मैं आपको बता रहा हूं दोस्त कि defence adda हमेशा से आपके लिए ऐसा ही कुछ ना कुछ अलग, ऐसी कुछ ना कुछ अलग चीजें लाता रहेगा। लेकिन एक चीज होती है ना कि, अ, हम लोग हमेशा चीजें तब करने का प्रयास करते हैं जब हमें लगता है कि यार नहीं, वो चीज या तो पूरी तरह से कोई मिटाने का प्रयास कर रहा हो तब हम उसको जगाने की कोशिश करते हैं, या फिर कहीं ना कहीं उसमें कोई इंटरेस्ट दिखा रहा हो। जैसे, अ, सॉन्ग्स का ही देखते होगे आप लोग, तो हमेशा जो, अ, चीजें होती है ना वो डिपेंड करती हैं कि कंज्यूमर कैसे हो गए। तो आज के टाइम पे ना जो च-, मोस्टली चैनल्स, मैं ऐसा नहीं कह रहा कि बाकी एजुकेशनल चैनल्स क्यों नहीं दिखा रहे इसको या फिर क्यों नहीं बताते, उसके पीछे की वजह ये है कि, अ, देखने वाला ही नहीं होता ना कोई। आप देखो ना, 225 वाली क्लास में आज 25 लोग हैं, 225 की क्लास में 25 लोग हैं, 26 जनवरी के दिन सिर्फ 20 या 30 मिनट के सेशन के लिए भी नहीं थे। तो वो चीजें जो हम एक मन से ही हटा दिए हैं, तो उनको प्रयास करो कि, अ, जबरदस्ती कोई ना जोड़े आपको, आप, आप खुद से जुड़ो, आप मन से जुड़ो, चलेगा। बाकी आज कर्नल साहब का इंटरव्यू भी है, संजीत जी का इंटरव्यू है, ठीक है। कब होना इंटरव्यू आपका? इंटरव्यू होगा आपका कर्नल संजीत जी का आज दोपहर को 2 बजे, तो सब लोग जुड़ना, इनसे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ जानने को मिलेगा दोस्त। एक अलग मोटिवेशनल इंटरव्यू है ये कंप्लीटली आपका, तो जबरदस्त तरीके से आप इसको भी आज जुड़ सकते हो, आज आप इसको भी सीख सकते हो, ठीक है। डेफिनेटली सूरज हम लोग स्टार्ट करेंगे ऐसा कुछ और बिल्कुल प्लान करेंगे, बिल्कुल लेकर आएंगे दोस्त, बिल्कुल लेकर आएंगे, ठीक है। तो संजीत जी का आज इंटरव्यू होना है, तो आप इसको भी देखिएगा। और एक चीज बता दूं खास आपके लिए कि इन सभी सेशंस की जो भी अभी आप सुबह से सेशंस देख रहे हो, जैसे कीर्ति मैम ने सेशन लिया होगा, फिर प्रिया मैम ने लिया, फिर जीवेश सर ने लिया, फिर मेरी अभी ये क्लास देखी आपने, तो इन सब के बारे में अगर आपको ये डिटेल्स चाहिए तो आपको क्या चाहिए होगा, इनकी पीडीएफ चाहिए होगी, बोलो हाँ कि ना?
पीडीएफ चाहिए होंगी ना, जैसे मेरी जो पीडीएफ मैंने आपको दिखाई थी जिसमें मैंने इंग्लिश हिंदी दोनों में लिख रखा था, तो ऐसे ही बाकी सारी पीडीएफ। तो आपको क्या चाहिए होंगी, आपको ये सारी की सारी, अ, पीडीएफ चाहिए होंगी इनकी डिटेल जानने के लिए। तो ये सारी पीडीएफ आपको आज शाम 4 बजे कीर्ति मैम की क्लास में मिलेगी। आज शाम 4 बजे, 4 पीएम पे, 4 बजे, ठीक है, आज शाम 4 बजे कीर्ति मैम की क्लास में आपको ये सारी पीडीएफ मिलेंगी। तो आज शाम 4 बजे आप सारे के सारे लोग कीर्ति मैम की क्लास को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। आज शाम 4 बजे आप सारे के सारे लोग कीर्ति मैम की क्लास को ज्वाइन कर लेना, वहां आपको सारी क्लासेस की पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। अ, बाकी दोस्त AFCAT का एग्जाम भी आ रहा है, तो अपने एग्जाम की प्रिपरेशन जबरदस्त धाकड़ तरीके से करते रहो, Test सीरीज लगाते रहो। अगर नहीं लगा रहे हो मेरे दोस्त लगा लो, ये मैं दिल से बोल रहा हूं, लगा लो। Test सीरीज आता है तब तो जरूर लगा लो, नहीं आता तब भी लगा लो यार, Test सीरीज बहुत बेनिफिट देगी। ओके, तो Test सीरीज आपकी 1199 में कंप्लीट है, लेकिन आप Y two seven four Y दो सौ चौहत्तर इस कूपन कोड को लगा लेना और मात्र दो सौ पिछहत्तर रुपए, टू सेवेंटी फाइव में आपको मिल जाएगी। दो सौ पिछहत्तर रुपए में Test सीरीज मिल रही है कंप्लीट, जिसमें ई बुक्स एंड ऑल सब कुछ इंक्लूडेड है। और आज महापैक के ऊपर डबल वैलिडिटी ऑफर है, तो आपको आपके परिवार में किसी को या आपके दोस्तों में किसी को आ, कोई भी महापैक खरीदना है, Defence Ka MAHA Pack, बैंक का महापैक, एसएससी का महापैक या कोई भी महापैक है, उनको अगर खरीदना है तो आप उनको बोल सकते हो कि भाई जाओ जाके महापैक को परचेस कर लो, आज, आज बड़ा डिस्काउंट मिल रहा है, कूपन कोड Y two seven four Y दो सौ चौहत्तर लगा लेना, ठीक है। तो मुलाकात करेंगे दोस्त कल सुबह फिर 10 बजे मैं आपके साथ जुड़ूंगा वेन डायग्राम का सेशन लेकर। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद। एक बार फिर सभी को अड्डा परिवार की तरफ से रिपब्लिक डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं।